Hello student, I am Ankita Sahu, your teacher. तो आपका जैसा कि शुंग काल चल रहा था और शुंग काल आपका ख़त्म हो चुका था, तो शुंग काल के बाद अब हम युआन काल के बारे में पढ़ेंगे। तो युआन काल में आपका जो है मंगोलों का जब शासन था उनके बारे में बताया गया है। जब चीन में आपके मंगोल आ चुके थे, जैसे कि अभी आपको बताया जाएगा कि चंगेज़ खां, कुबलई खां जैसे मंगोल शासक यहाँ पे आए थे चीन में और उनका राज्य जो है वहाँ पे स्थापित हुआ था। उससे पहले मैं आपको जो लास्ट वीडियो भेजी थी उसके बारे में थोड़ा सा रिवाइज कराती हूँ, देन हम देखते हैं कि युआन काल में क्या चीज़ें हुई थी। तो जो आपको लास्ट वीडियो भेजी थी उसमें मैंने छान कलाकारों के बारे में बताया था कि किस प्रकार जो छान के कलाकार हैं, जो छान कलाकार हैं उनमें कौन-कौन थे। तो जो ये दक्षिणी शुंग के कलाकार थे जिनको छान कलाकार के अंदर रखा जाता है, वो उनको आश्रय किसने दिया था? जो मठों में रहने वाले बौद्ध भिक्षु थे, संन्यासी थे, उन्होंने इनको आश्रय दिया था। और इनकी जो कलाएँ थी वो पहले एक्सेप्ट नहीं की गई थी, ना ही किसी अकेडमी में इनको हिस्सा मिला था। तो इनके जो जापान, जब जापानी लोग यहाँ आए चीन में, तो इन्होंने इन चित्रकारों की बहुत प्रशंसा की और उनके चित्रों की बहुत प्रशंसा की। तो इस प्रकार इन चित्रों का महत्व उस समय पर फिर बढ़ गया। तो इसका जो महत्वपूर्ण चित्रकार था उसमें दो महत्वपूर्ण चित्रकार थे, एक था इसका लियांग, दूसरा था इसका मूछी। तो लियांग जो है उसके पूर्वज जो थे वो मुख्यमंत्री थे और इसके बाद लियांग ने यहाँ पे विद्रोह कर दिया था, इसीलिए इसको समाज से बहिष्कृत भी कर दिया था। इसको जो है उपस्थित कलाकार के पद से सम्मानित किया गया था और साथ में उसको स्वर्ण चंवर से भी सम्मानित किया गया था। और इसने, और कहा जाता है कि इसको मदिरा का व्यसन भी था और इसने बहुत सारे विषयों को लेकर चित्र भी बनाए थे, जिसमें से जिसने रूखी स्याही तकनीक को अपनाया था उससे, उसके साथ ही उसका मूछी से कंपैरिजन किया जाता है। मूछी जो है आपका वो आपका जो है दूसरा कलाकार है छान कलाकार का। तो मूछी जो है उसके बहुत सारे कैरेक्टर थे, वो एक सन्यासी भी था, वो एक जासूस भी था, वो एक पुरोहित भी था और इन्हीं के साथ साथ वो एक चित्रकार भी था। लेकिन इसमें विवाद है कि पहले उसने किस कैरेक्टर को अपनाया था। तो इस प्रकार मूछी जो है वो आपका बहुत सर्वश्रेष्ठ चित्रकार माना जाता है और ये फलकीय चित्र बनाता था। जैसे कि आपको बताया था कि इसने एक चीता का चित्र बनाया है और इसने नदियों का चित्र बनाया है जिसको आठ फलक में डिवाइड किया गया है। और मूछी जो है वो भी विद्रोही टाइप का था और विद्रोह के कारण इसको भी काफ़ी सज़ा मिली वहाँ पे। और इस प्रकार जो है वो मूछी बहुत सारे विषय को लेकर चित्र भी बनाता था और उसके जो विषय थे वो बहुत विविधतापूर्ण पूर्ण थे, जैसे पशु पक्षी, ड्रैगन, ताओवादी, धार्मिक विषय और ये सारी चीज़ें ये बनाता था। तो आपका अब हम आप देखेंगे आपका जो नेक्स्ट टॉपिक है युआन काल। तो चलिए जब पढ़ते हैं युआन काल के बारे में।
बारह से तेरह सौ अड़सठ इसका टाइम पीरियड है। तेरहवीं शती के आरंभ में चीन पर मंगोलों के आक्रमण आरंभ हो गए। 1210 में चंगेज खान ने चीन राज्य पर आक्रमण किया और राजधानी बीजिंग को ध्वस्त कर दिया। तो आपको बताया था कि चीन की जो राजधानी थी वो बीजिंग थी उस समय भी। तो इस समय जो है जब युआन काल आया तो युआन काल ही जो वो तेरहवीं शती से आरंभ होता है और इस समय भी आपको बताया था कि मंगोलों का आक्रमण हुआ था यहाँ पे मंगोलों के आक्रमण यहाँ पे प्रारंभ हो गए थे। तो इसमें जो 1210 में सबसे पहले आक्रमण किया था वो किसने किया था? चंगेज़ खान ने किया था और चीन पर इसने आक्रमण किया और अपनी जो इसकी राजधानी थी, चीन की राजधानी थी बीजिंग, उसको भी इसने ध्वस्त कर दिया था। बाद में उसने उस पर अधिकार कर लिया और झिया राज में भयंकर नरसंहार किया। निन्यानबे परसेंट लोगों को इसने मार दिया था। 1235 में चीन दक्षिणी चीन पर धावा बोला और अंत में अंतिम बारह में अंतिम सुई शासक को समाप्त कर कुबलई खान ने संपूर्ण चीन पर युआन के नाम से शासन की घोषणा कर दी थी। तो जो आपका युआन काल की स्टार्टिंग है वो जो है वो मंगोल के शासक के समय ही हुई थी। तो 1235 में इसने जो है फिर से दक्षिणी चीन में भी धावा बोला और इस प्रकार से जो सुई का अंतिम शासक था, जैसा कि आप लोग इसके पहले सुई शासन पढ़ चुके हैं, तो उसका भी जो शासक था लास्ट, उसको भी इसने मार दिया और उसके बाद जो कुबलई खां था उसने क्या किया, संपूर्ण चीन पर अपना साम्राज्य स्थापित कर लिया और उसके बाद युआन नाम से अपनी शासन की घोषणा कर दी। इसीलिए इस काल को युआन काल के नाम से जाना जाता है। बारह सौ चौरानबे में कुबलई खां की मृत्यु के पश्चात 1348 तक 10 शासक यहाँ पे बदले गए। तो ये सारे मंगोल के ही थे जो कि बारह सौ चौरानबे के बाद से 1348 तक रहे। इस समय चीन में विद्रोह आरंभ हो गए और अंत में तेरह सौ अड़सठ में अंतिम मंगोल जो शासक थे वो चीन से भाग गए। तो जब यहाँ पे चीनी मजबूत हो गए चीनी लोग, तो उन्होंने फिर से विद्रोह स्टार्ट कर दिया और इसके साथ ही बारह सौ सॉरी तेरह सौ अड़सठ में जो है वो अंतिम मंगोल शासक को भी यहाँ से भगा दिया। आगे देखते हैं, मंगोल शासक चीन में अपना इतिहास बारह से आरंभ करते हैं, जब कुबलई खान ने बीजिंग को मंगोल साम्राज्य की चीनी राजधानी घोषित किया और उसका नाम खान बालिग रखा था। तो इन्होंने अपना इतिहास कब आरंभ किया था? बारह में। किसने? मंगोल शासकों ने। और कुबलई खान ने क्या किया, जब इसने बीजिंग को ध्वस्त किया था और इसके बाद इसने राजधानी जो बीजिंग थी और उसका नाम इसने चेंज करके खान बालिग रख दिया था। इटली निवासी मार्को पोलो बारह में उसकी सेवा सेवा में था और उसने राजधानी का विस्तृत वर्णन किया हुआ है। तो मार्को पोलो का नाम आप पहले भी सुन चुके होंगे। ये जो है यात्री भी था और इसने जो है ये इटली का निवासी था। इसने जब यहाँ पे बारह सौ चौहत्तर में जब यहाँ पे ये सेवा में था तो उसने क्या किया, यहाँ की जो राजधानी थी उसके बारे में पूरा एक्सप्लेन किया हुआ है, उसके बारे में पूरा वर्णन किया हुआ है।
तो देखते हैं क्या वर्णन किया हुआ है। उसने लिखा है कि राजमहल की इमारत केवल एक मंजिला ही थी, जिसकी ऊँची छतें और दीवारें सोने तथा चांदी से मढ़ी हुई थी। तो जब यहाँ पे मंगोल शासक थे, तब की बात हो रही है। मार्को पोलो ने जो एक्सप्लेन किया है, उसकी बात हो रही है। जो यहाँ के राजमहल, जो यहाँ के इमारत थे, उनकी बात हो रही है। तो जो इनके इमारत थे, वो थे तो एक मंजिला, लेकिन उनकी जो ऊँची छतें थी, दीवारें थी, उनको सोने चांदी से जो है वो मढ़ा गया था। मतलब सोने चांदी की परत यहाँ पे लगाई गई थी, उन पर डिजाइन्स बनाई गई थी। और दीवारों तथा छत पर ड्रैगन, वन्य पशु, पक्षी, वीर सैनिक तथा प्रतिमाएँ गढ़कर उन पर सोना चांदी मढ़ दिया जाता था। तो जैसा कि अभी आपको बताया कि यहाँ पे दीवारें जो हैं वो सोने चांदी से मढ़ी हुई बनाई गई थी। तो पहले ये क्या करते थे, स्कल्पचर तैयार करते थे और उसके ऊपर सोने की परत को चढ़ा देते थे। तो इस प्रकार यहाँ पे कुछ जो चित्र हैं वो बनाए गए हैं दीवारों पर। और आगे देखते हैं, इस भवन तक पहुँचने के लिए चारों दिशाओं में संगमरमर की सीढ़ियाँ बनी थी। तो अभी आपको बताया है कि ये जो यहाँ के राजमहल थे वो बहुत सुंदर थे और यहाँ पे इस भवन में जो जिस भवन की, जिस राजमहल की मार्को पोलो बात कर रहे हैं, उसमें चारों दिशाओं में संगमरमर की सीढ़ियाँ लगी हुई थी, बनी हुई थी। आगे देखते हैं, महल अनेक चित्रों से सुशोभित था। महल का सभागृह इतना बड़ा था कि उसमें 6000 व्यक्ति एक साथ भोजन कर सकते थे। तो अभी आपको बताया कि यहाँ पे बहुत सारे चित्र बनाते थे, उसके ऊपर ये सोने चांदी की लेयर्स चढ़ाते थे। तो इसका जो सभागृह था जहाँ पे लोग बैठते हैं वो बहुत बड़ा था और लगभग यहाँ पे 6000 व्यक्ति एक साथ बैठकर भोजन कर सकते थे। संसार में इससे अधिक भव्य भवन की कल्पना नहीं की जा सकती। छत का बाहरी भाग भी सिंदूरी, पीले, हरे तथा नीले रंग से चमक रहा था। तो मार्को पोलो ने जिस प्रकार इसकी प्रशंसा की है, उस उसको देखते ही लग रहा है कि जो राजमहल था वो बहुत ही सुंदर बनाया गया था और यहाँ पे इतना सुंदर था। तो मार्को पोलो कहते हैं कि इसकी जो है किसी के साथ कंपैरिजन ही नहीं किया जा सकता, ये संसार में इतना सुंदर महल था। और छत का जो बाहरी हिस्सा था वो सिंदूरी, पीले, हरे और नीले रंग से चमक रहा था। आगे देखते हैं, भवन के बाहर सुंदर उद्यान और फलदार वृक्ष थे जिसमें गिलहरी एवं हिरन आदि पशु विचरण करते थे। तो ये जो भवन के बारे में बात कर रहे हैं उसी की बात कर रहे हैं कि उसमें एक बाहर उद्यान बनाया गया था जिसमें ये पशु दिखाए गए थे, गिल, गिलहरी, हिरन जैसे पशु जो है और फलदार वृक्ष भी यहाँ पे बनाए गए थे और ये सारे पशु जो है और गिलहरी वहाँ पे रहते थे। मार्को पोलो ने जिस कला का वर्णन किया है वह चीनी शैली की ही थी। संपूर्ण भवन चीनी शास्त्रीय पद्धति से ही निर्मित था। राजनीतिक कारणों से मंगोलों ने बौद्ध धर्म को संरक्षण दिया। तो देखो ये जो महल की प्रशंसा कर रहे हैं ये पूरा चीनी स्टाइल पर भवन बना हुआ था और बहुत सारे कारणों से, बहुत सारे राजनीतिक कारणों से इन्होंने बौद्ध धर्म को संरक्षण दिया हुआ था, क्योंकि मंगोल जो थे वो बौद्ध धर्म के नहीं थे। वे उसके तांत्रिक रूप से बहुत प्रभावित हुए, किंतु उसके समय की बौद्ध कला में नवीन प्रेरणा न होने से कोई नवीनता नहीं है। तो इसमें बौद्ध कला के बारे में कोई भी नई चीज़ हमें पढ़ने को नहीं मिलती है। जब यहाँ पे मंगोल शासक थे उस टाइम पे।
तो इसीलिए कोई नई चीज़ें जब नहीं हुई तो नवीनता के बारे में हमें यहाँ पे कुछ पढ़ने को नहीं मिलता है। और विदेशी शासन होने के कारण श्रेष्ठ कलाकार भी दरबार से अलग और दूर रहे। तो जब यहाँ पे मंगोलों का आक्रमण हो गया, विदेशी हो गए, ये विदेशी शासन हो गया यहाँ पे चीन में, तो इसी कारण जो कलाकार थे वो भी क्या हो गए, दरबारों से दूर रहने लगे और दूर रहकर वो अपना काम कर रहे थे। तो इसके बाद आपका नेक्स्ट टॉपिक बांस चित्रण स्टार्ट होगा। इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपको कुछ नहीं समझ में आया हो और अगर इस टॉपिक से रिलेटेड कुछ नहीं समझ में आ रहा हो तो मुझसे जूम मीटिंग पर डिस्कस करें। तो इस प्रकार आपका युआन काल जो है वो समाप्त हुआ और युआन में जो है वो आपका मंगोलों का वर्णन स्टार्ट होता है और यहीं पे आपका मंगोलों का वर्णन खत्म होता है। धन्यवाद।